डॉक्टर भारती पवार जी भी बैठी हैं, वो हमारे हेल्स भी भाग में, M.O.S के रुप में काम कर रही हैं, दो और लोग हैं जिनका आपका समन्ध regular रहने वाला है, वो है डोनर मंत्राले के नए मंत्री, सिमान जी किसिन रेडी जी, और उनके साथ M.O.S बैठे हैं, सिमान B.L. वर्मा जी, तो ये परिशे भी आपके लिए बहुत जरूरी है, साथियो करोना से नौर्थ इस्ट में आप सभी किस प्रकार से कुछ innovative ideas के साथ इससे निपटने के लिए जो महनत कर रहे हैं, आपने जो योजराये बनाई हैं, जो साकार किया है, उसका विस्तार से आपने वर्णन किया, आप लोग अरिक प्रजार से पूरा देश और विशेश करके हमारे health workers, हर ने, हर किसे ने अपनी अपनी जिम्मेवाई निभाने के लिए गत डेड़ साल से लगातार परिश्रम किया है, नौर्थ इसकी भावगलिक चुनावतियों के बावजूत, टेस्टिंग और ट्रिट्मेंट से लेकर वैक्सिनेशन का इंफा स्थेक्र तैयार किया रहा है, और विशेश रूप से आज मैंने देखा कि आपने जिस प्रकार से इठीक चार राज्यों को भी इंप्रूब करन बागी है, लेकिन बाकियों ने बड़ी सेंसिटिविटी के साथ वेस्टेज को बहुत बड़ी मात्रा में रोका, इतना ही नहीं, आपने हर वाहरल में से मैक्सिमम यूटिलिटी का भी ताम किया, और एक प्रकार से आपने प्लस प्रयास किया, तो मैं आपके इस प्रयास को और खास करने जो हमारे मेडिकल फील्ड के लोग है, जिन्होंने एक उसलता दिखाई है, मैं उस टीम को बहुत बढ़ाई देता हूं, क्योंकि वेक्सिनेशन में वेक्सिन का इतना महत्व हैं, और उसको इस प्रकार से पूरी तरह सेंसिटिविटी से हैंडल किया है, इसलि रही है, वहाँ पर भी बहुत अच्छे ढंग से इस काम को किया जाएगा, ऐसा मुझे पुरा विश्वास है, सात्यों बरतमान परिस्तिती से हम सब भली भाती परिचीत है, कोवीड की दूसरी लहर के दोरां, अलग-अलग सरकारों द्वारा मिलकर, जो सामोहिक प्रयास कि हैं, और उसका परिणाम भी दिख रहा है, लेकिन 39 के कुछ जिले ऐसे हैं, जहां संक्रमन के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की या रही है, इन संकेतों को हमें पकड़ना होगा, हमें और सतर्क रहनी की जरूरत है, और लोगों को भी लगातार सतर्क करते रहना पड़ेगा, संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए हमें माइक्रो लेवल पर और सक्त कदाम उठाने होंगे, और अभी हैमनता जी बता रहे थे, कि उन्होंने लोगडाउन का रास्ता नहीं चुना, माइक्रो कंटेंडमेंट जोन का रास्ता चुना, छे हजार से अधिक माइक्रो कंटेंडमेंट जोन बढ़ाए, इसके काँ रिस्पोंसिबिल्टी तैर हो सकती है, उस माइक्रो कंटेंडमेंट की जोन का जो इन्चार्ज होगा, उसे पूछ सकते हैं, कैसे गडबड हुआ, क्यों नहीं हुआ, कैसे अच्छा हुआ, इसलिए जितना जोर माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर हम लगाएंगे, हम इस परितिती से जल्दी बहार आएंगे, और बीते डेड़ साल में, जो अनुभव हमें मिले हैं, जो बेस प्रक्टिस हमने देखी हैं, हमें उसका भी पूरा इस्तमाल करना होगा, देश के अलग अलग रा प्राज्य में भी कुछ जिले होंगे, कुछ गाउं होंगे, कुछ अफसर होंगे, जिन्नोंने बड़े इनोवेटिव तरीके से इन चीजों को हैंडल किया होगा, ये बेस प्रक्टिस को अइडेंटिफाय करके, उसको जितना ज्यादा हम प्रचारित करेंगे, हमें सुवी बार बार अपने रंग रूप बदल देता है, और उसके कारण हमारे लिए भी चुनोतिया खड़ी करता है, और इसलिए हमें हर बेरियेंट पर बहुत बारिकी से नजर रखनी पड़ी है, मुटेशन के बाद ये कितना परेशान करने वाला होगा, इस बारे में एक्सपर्स लगातार स्टडी कर रहे हैं, पूरी टीम हर बडलाव पर नजर कर रही है, ऐसे में प्रिवेंशन और ट्रीट्मेंट ये बहुत जरूरी है, इन दोनों से जुड़े उपायों पर ही हमें हमारी पूरी सक्ति लगानी है, पूरा फोकस इनी चीजों पर करना है, वायरस का प वो दोगज की दुरी, मास्क और वैक्सिनेशन के कवज के सामने कमजोर पड़ जाएगा, और यह हम पिछले डेड़ साल के अनुभव से देखा है, वही टेस्टिंग, ट्रैकिंग और ट्रिक्मेंट, इसकी जो हमारी रणनिती है, जो हमारा इंफस्रेक्तर है, वो अगर ब जीवन बचाने में हम सफल रहेंगे, यह पूरी दुनिया के अनुभवों से प्रमानित हो चुका है, और इसलिए हमें हर नागरिक को कोरोना बचाव के लिए बने नियमों का पालन करने के लिए निरंतर प्रोच्षाइद करते रहना होगा, समाज के भी सिविल सोसाइटी क के लोग हो, धार्विक समाज के जीवन के आगे मुख्या लोग हो, इन सबसे बार बार यह बाते आती रहें, इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा, साथियों यह सही है कि कोरोना की वज़े से तूरिजम, व्यापार, कारोबार यह बहुत प्रभावित हुआ है, लेकिन में, मार्केट्स में, बीना वास्क पहने, बीना प्रोटोकल का अमल किये बिना, भारी बीड का उमरदा, मैं समझता हूँ, यह चिंता का विशा है, यह ठिक नहीं है, कई बार हम यह तर्क सुनते हैं, और कुछ लोग तो बड़ा सीना तान करके बोलते हैं, अरे भैं, तीस लोगों को समझाना जरूरी है, कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी, कभी-कभी लोग सवाल को तेक तीसरी लहर के क्या तैहरी की है, तीसरी लहर के लिए आप क्या करेंगे, आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में, कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोकना है, हमारे प् और ये कोरोना ऐसी चीज है वो अपने आप नहीं आती है कोई जाकर के ले आए तो आती है और इसलिए हम अगर इन चीजों को बराब बर सावधानी करेंगे तो हम तीसरी लहर को ही रोक पाएंगे आने के बाद क्या करें को एक विशह है लेकिन आते हुए रोकना ये प्रमु इस पर हमने थोड़ा सा भी कॉंप्रोमाइज नहीं करना है और एक्सपर्ट भी बार बार ये चेतावनी दे रहे हैं कि असावधानी लापरवाई भीड़भाड ऐसे कारणों से कोरोना संक्रमन में भारी उच्छाला सकता है और इसलिए ये जरूरी है कि हर स्तर पर हर कदम गंबिर्ता के साथ उठाए जाए अधिक भीड़ वाले जो आयोजन रूख सकते हैं उनको हमें रोकने का प्रयास करना चाहिए साथ योग केंदर सरकार द्वारा चलाए जा रहे सबको वैक्सिन मुक्त वैक्सिन अभ्यान की नौर्टिस्ट में भी उतनी ही एहमियत है तीसरी लहर से मुकामले के लिए हमें वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तेज करते रहना है हमें वैक्सिनेशन से जुड़े भ्रह्म को दूर करने के लिए सामाजिक सांस्कृतिक धार्मिक सैक्षणिक जितने भी लोग हैं जितने भी सेलिब्रिटीज हैं सब को हमने जोड़ना है हर एक मुँसे इस बात को नीचे प्रटारित करना है और लोगों को मुबिलाइज भी करना है अभी नौर्थ इसके कुछ राज्यों में टीकाकरों को लेकर सरानिय काम हुआ है मैंने प्रारम में भी कहा जहां कोरोना का संक्रमन फैलने का खत्रा जादा है वहां वैक्सिनेशन पर और भी बल दिया जाए साथियों हमें टेस्टिंग और ट्रिक्मेंट से जुड़े इंफासेक्टर में सुधार करते हुए आगे चलना है इसके लिए हाली में केबिनेट ने 23,000 करोड रुपिये भारत सरकार ने 23,000 करोड रुपिये का एक नया पैकेज भी स्विक्रूत किया है नौर्थ इसके हर राज्य को इस पैकेज से अपने हेल्थ इंफासेक्टर को बजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी इस पैकेज से नौर्थ इस्ट में टेस्टिंग, डियानिस्टिक, जीनॉम सिक्वेंसिंग इसको बहुत बढ़ावा मिलेगा जहां केस बढ़ रहे हैं वहां तुरंत आईस्यू बेड कैप्रसेटी बढ़ाने में भी इससे मदद मिलेगी विशेश रूप से हमें ऑक्सिजन पर पीडियांट्रिक कैर से जुड़े इंफ्रसेक्रे के निर्माण के लिए तेजी से काम करना होगा पी एम कैस के माद्यम से देश भर में सैक्डो नए ऑक्सिजन प्लांट लगाए जा रहे हैं और मुझे खुशी हुई आप सभी मुख्यमंत्रियों ने इस काम में जो तेजी से प्रगत्य हो रही है इसके लिए बहुत संतोष व्यक्त किया नौर्थ इसके लिए करीब डेड़ सो प्लांट स्विक्रूत हुए हैं मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि जल्द से जल्द पूरे हो कहीं कोई बाधा ना आये इस पर भी एक द्रश्टी रखे और इसके लिए आवर्शेक जो मेंट पावर है स्कील मेंट पावर है उसको भी तुरन साथ साथ तैयार कर लीजिए ताकि बाद में जाकर कि वो दिक्क कर ना आए नौर्थ इसकी भावगलिक स्थिति को देखते हुए अस्थाई अस्पताल बनाना भी बहुत जरूरी है एक और अहम विशह है जो से मैंने प्रारम में कहा और फिर भी एक बहुत लेकिया ट्रेंड मेंट पावर का जो आक्सिजन प्लांट लग रहे हैं जो आई कि चार रुप से चलाने के लिए ट्रेंड मेंट पावर भी आवशक है इससे जुड़ी जो भी मदद आपको चाहिए केंद्र सरकार वो उपलब तक कराएगी साथियों आज हम पूरे देश में 20 लाज से अधिक टेस्ट प्रतिदिन करने की एक संता तक पहुंच चुके हैं नौर्थ इसके हर जीले में विशेश रुप से अधिक प्रभावित जीलों में टेस्टिंग इंफ्रसक्र को प्रत्विक्ता के आधार पर बढ़ाना होगा यही नहीं रेंड़म टेस्टिंग के साथ सा हम क्लुस्टर वाले ब्लॉक में एग्रेसिव टेस्टिंग करें इसक मुझे पुरा विश्वास है कि हम सब के सामोहिक प्रयासों से देश की जनता के सहयोग से हम कोरोना संक्रमन को सीमित रखने में जरूर सफल होंगे मैं फिर एक बार आज विस्तार से नौर्टिस की चर्टा करके बहुत स्पेसिफिक विश्यों पर हम चर्टा कर पाएं मुझे विश्वास है कि इन चीजों से आने वाले दिनों में नौर्टिस में जो थोड़ी बढ़ोतरी दिख रही हैं उसको तुरंद रोकने में हमारी पूरी टीम काम करेगी और सफलता मिलेगी एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी आपको बहुत सुपकामना है जल्दी से मेरे नौर्टिस के भाई बैन करोना से मुक्ति का आनंद ले